सर्यू नहर राश्ट्री परियोजना पांच नदियों को जोड़कर 9 जनपदों के 30 लाख किसानों को लाप देने के लिए 9,800 करोड रुपे की लागत से बनाई गई 40 वर्षों का इंतजार अब खत्म होने जा रहा है मैं माननी प्रधान मंत्री महदे से अनुरोध करूँगी कि रिमोट का बटन दबा कर सर्यू नहर राश्टी परियोजना को राश्ट को समर्पित करें बटन दब गया और बटन दबने के साथ साथ शिलापट का अनावरण सर्यू नहर राश्टी परियोजना राश्ट को समर्पित 30 लाग के सानों के सिचाई के लिए लाब का अवसर जल शक्ति से जन शक्ति का प्रारम बहुत बहुत धन्यवाद माने निप्रधान मंत्री महोद है आपके बटन दबने के साथ ही राप्ती और सर्यू बहराज के गेट खोल दिये गए हैं और प्रावाः प्रारम्ब हो गया है नौ नदियां जुड़कर पांच नदियां जुड़कर नौ जन पदों के 30 लाग किसानों के खेतों को सीचने के लिए बह चली हैं जल शक्ति से जन शक्ति का प्रारम्ब सर्यू नहर राश्ट्री पर योजना कैसी है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं प्रवाहित हो रहा है जल गेट खोल दिये गए है इसी परियोजना पर एक छोटी सी फिल्म हमने बनाई है जिससे आप पूरी जानकारी पा सकें आएए देखते हैं ये छोटी सी फिल्म मर्यादा पुर्शोंतम श्री राम की जन्म भूमी भगवान बुद्ध की कर्म भूमी एवं महायोगी गुरु गोरक्षनाथ के आशिरवाद से अभिसिंचित उत्तर प्रदेश का पूर्वांचल क्षेत्र भारत की सामस्कृतिक विरासप में अपना अलग ही स्थान रखता है पूर्वांचल का ये क्षेत्र हिमालय परवच्ष्रिंखला की तराई में स्थित है और यहां से प्रवाहित होने वाली समस्त नदियों का उधकम हिमालय ही है घागरा नदी के बाई और कोई नहर प्रणाली निर्मित ना होने के कारण ये क्षेत्र वर्षों से सिंचाई सुविधाओं से बंचित रहा सिचाई की इस समस्या को दूर करने के लिए बाई घागरान महर परियोजना की परिकल्पना की गई पहले की सरकारों द्वारा की गई उपेक्षा एवं इच्छा शक्ति के अभाव में ये परियोचना 40 सालों से अधोरी पड़ी थी वर्ष 2014 में माननिया प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्व में क्रिशी सिंचाई सोविधाओं के विकास हेद देश में अभूत पूर्वकारियों की शुर्वात की कई वर्ष 2015 में मोर क्रॉप पर ड्रॉप वहर खेत को पानी के उद्देश से प्रधान मंत्री क्रिशी सिंचाई योजना का शुभारं बहुआ जो किसानों के लिए वर्दान साबित हुई वर्ष 2017 से पहने उत्तर प्रदेश के कई क्षेत्रों जैसे पूर्वाचल बुंदेल खंड के कई भागों में सिंचाई के अभाव में खेती नहीं हो पाती थी किसान बदहाल और भाग्य भरों से थी जो लोग आजकल किसानों के लिए गड़ियाली आंसों बहाते हैं उनसे आपको पूछना चाहिए कि आखिर क्यों उन्हें अपने शासनकाल में देश भर में फैली इस तरह की अधूरी सिंचाई परियोजनाए उनको नजर क्यों नहीं आई वर्ष 2017 के बाद डबल इंजन की सरकार ने किसान हितों को सर्वपरी रखते हुए वर्षों से अधूरी पड़ी विभिन्न सिंचाई परियोजनाओ पर तेजी से काम शुरू किया उसी का परिणाम है कि 40 सालों से अधूरी पड़ी सर्यू नहर राष्ट्रिय परियोजना को मात्र चार वर्षों में पूर्ण किया पूर्व प्रधान मंत्री श्रध्य अटल बिहारी वाचवेजी के नदियों को आपस में जोड़ कर जलके इश्टितम उप्योग किये जाने के सपने को ये परियोजना साकार करेगी जिसके अंतरगत पाँच नदियों को आपस में जोड़ कर सिंचाई हितु नहर प्रणालियों का निर्मान किया गया है 9800 करोड रुपए के लागत से निर्मित इस परियोजना के अंतरगत 6600 किलोमेटर लंबी 900 नहरों का निर्मान किया गया है जिससे 6600 किलोमेटर के बड़े क्शेत्र फल में छोटे एवं सीमान्त किसानों को विशेश लाभ मिलेगा और खेती की लागत में कमी और उपज में वृध्धी होगी इसके अलावा बोनस ट्रॉप की खेती संभव होने से किसानों को अतरिक्त लाभ होगा साथ ही इस क्शेत्र में बाढ़ के प्रकोप से भी राहत मिलेगी आज माननीय प्रदान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी द्वारा प्रदान मंतरी कृषी सिंचाई योजना के अंतरगत देश में चल रही 99 परियोजनाओं में से सबसे बड़ी परियोजना सर्यू नहर राष्ट्रिय परियोजना का लोकार पड़ की आजा रहा है पूर्वान चलके नो जनपदों की 15 लाग हेक्टेर क्रिशी भूमी को सिंचाई की सुविधा प्राप्त होगी सिंचनेन सम्रिधी भावती की मूल भावना के साथ माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की प्रेरणा एवं माननिय मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ जी के अथक प्रयासों से सरियो नहर राष्ट्रिय परियोजना से 30 लाख किसान लाभान विथोंगे सरियो नहर राष्ट्रिय परियोजना माननिय प्रधानमंत्री जी के किसानों की आय दोगुनी करने के संक्री श्री नरेंद्र मोधी जी द्वारा प्रधानमंत्री कृषी सिंचाई योजना के अंतरगत देश में चल रही 99 परियोजनाओं में से सबसे बड़ी परियोजना सरि माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की प्रेरणा एवं माननिय मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ जी के अथक प्रयासों से सरीयो नहर राष्ट्रिय परियोजना से 30 लाख किसान लाभान विथोंगे। इस फिल्म के माधिम से आपको जानकारी हासिल हुई सरीयो नहर राष्ट्रिय परियोजना के बारे में ये नया भारत है जो लीक से हटकर हर परिस्थिती में डटकर अपनी सम्रिद्धी और विकास के रास्ते स्वयम बनाता है। बलरामपुर में पहुंचे आपको बता दे कि बलरामपुर में पहुंच कर उन्होंने सबसे पहले करोणों से लागत से बनी हुई। तयार सर्यू नहर राष्टी का लोकार पर हुआ सुलानियाश किया और उसके बाद जन्ता को संबोधन किया। इस आम तोर पर आप देख सकते तस्वीरें पीछे हमारी इस तरीके से जन्ता इस वक्त अपने घर लोट रही है। यहां से आपको बता दे कि परधान मंतरी नरेंदर मोदी लखनाओं के लिए रवाना हो चुके हैं। आप इस प्रूसित पस्वीरें लाइफ देख पा रहे हैं अहारी चैनल की तरप से और आज सबसे बड़ी बात तो यह कि बलरामपुर जिले में सबसे बड़ा यह सोगात मुला है। यूपी लाइब भंडेव न्यूज के लिए बलरामपुर से प्रितम से।